तो राजेश, क्या तुम्हें पता है कि पहली और दूसरी जनरेशन के कंप्यूटर्स कम्युनिकेशन मशीन्स के रूप में कब विकसित हुए?
कृपया बताइए नंदिता मैम।
देखो, शुरुआती गणितीय मशीन्स में प्रोग्राम्स फिक्स होते थे। उनके फ़ंक्शंस बदलने पर उन मशीन्स को फिर से बनाने और रीवायरिंग की ज़रूरत पड़ती थी। एक स्टोर्ड प्रोग्राम कंप्यूटर इस तरह डिज़ाइन रहता है जिसमें निर्देश मेमोरी में स्टोर रहता है और कंप्यूटर उसी के मुताबिक गणना करता है। यूनिवर्सिटी ऑफ़ पेंसिल्वेनिया के जॉन वॉन न्यूमैन ने भी एडवैक पर अपनी पहली रिपोर्ट ज़ाहिर की थी, जिसे इनियाक के बाद 1945 में दूसरी जनरेशन कंप्यूटर का प्री मॉडल माना गया। इसके बाद मैनचेस्टर बेबी सामने आया। ये दुनिया का पहला स्टोर्ड प्रोग्राम कंप्यूटर था। इसे विक्टोरिया यूनिवर्सिटी ऑफ़ मैनचेस्टर के Frederick C Williams, Tom Kilburn और जियोफ टूटिल ने मिलकर बनाया था। इसमें सबसे पहला प्रोग्राम 21 जून 1948 को रन हुआ था। उस वक्त ये पहली वर्किंग मशीन थी जिसमें मॉडर्न इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर वाली सभी खूबियाँ शामिल थीं। मैनचेस्टर बेबी के बनाने के बाद एक नए प्रोजेक्ट की शुरुआत की गई। मैनचेस्टर मार्क वन का बनना उसी डेवलपमेंट का नतीजा था। उसके कुछ वक्त बाद ही डेवलपमेंट की सीरीज़ में मार्क वन मॉडर्न कंप्यूटर के रूप में सामने आया। इसे फेरेंटी मार्क वन भी कहा गया। ये दुनिया का पहला कंप्यूटर था जो हर काम के लिए था और उन्नीस सौ इक्यावन में व्यावसायिक रूप से सबके लिए उपलब्ध था।
तो क्या हम आजकल Ferranti mark one version use करते हैं?
नहीं, आज के कंप्यूटर्स के मुकाबले वो बहुत पुराने मॉडल हैं। नए कंप्यूटर्स काफ़ी अलग हैं।